इदुल फितर की सब को मुबारक बात रोजेदारों को तौफे का दिन इदुल फितर इद का तोहार भाईचारे और सुहाद का परतीक है इदुल फितर अल्ला का रोजेदारों को तौफे वाला दिन माना जाता है क्योंकि एद मनतें पूरी होने का दिन माना गया है आज 11 अपरैल 2024 दिन गुरुवार को भारत में एद लफितर का तोहा धूमदाम से बनाया जा रहा है एद लफितर दरसल दो शब्द हैं एद और फितर असल में एद के साथ फितर को जोड़े जाने का एक खास मकसद है वह मकसद है रमजान में जूरी की गई रुकावटों को खतम करने का ऐलान यही नहीं के पैसे वाली लोग ही इस तोहार को मना सकते हैं गरीब असहाए और छोटे लोग मुँ देखते रह जाएं साथ ही छोटे बड़े अमीर गरीब सबको इस तोहार को मनाने का हक होता है शब्द फितर के माईने चीरने चाक करने के हैं और एद उल फितर उन तमाम रुकावटों को भी चाक कर देती है जो रमजान में लगा दी गई थी जैसे रमजान के दिन किसमें खाना पीना वैनने कई बातों से रोग दिया जाता है इद के बाद आप समाने दिनों की तरह दिनों में खाद पी सकते हैं इद उल फितर इस बात का ऐलान है कि अल्ला की तरफ से जो पावंदिया माहर अब जान में तुम पर लगाई गई थी वै अब खतम की जाती है इसी फितर से फितरा बना है फितरा जानी वैरकम जो खाते पिते साधन सपन घरानों के लोग आर्थिक रूप से कमजोड लगों को देते हैं इद की नमाज से पहले इसका अदा करना ज्रूरी होता है इस तरह अमीर के साथ गरीब की भी इद मन जाती है कुरान पाक के अनुसार किताबों में आया है के रमजान में पूरे रोजे रखने वाले का तौफा इद है इस दिन अल्ला की रहमत पूरे जोश पर होती है और अपना हुकम पूरा करने वाले बंदों को रहमतों की बारिश से भिगो देती है अल्ला पाक रमजान की अबादतों के बगले अपने नेक बंदों को बक्षे जाने का एलान फर्मा देते हैं असल में इद से पहले यानी रमजान में जकात अदा करने की परंपरा है तो और इसी तरह इदुल फितर और इदुल फितर मनते पूरी होने का दिन है अल्ला की तरफ से रोजेदारों को तोफ़े का दिन माना गया है इसी परकार ये भी कहा जा सकता है कि एक महिने के चंतन दथा अध्यातमक भक्ती के बाद इश्वर की प्रती अभार व्यक्त करने के लिए इदुल फितर का तोहार बनाया जाता है जिसे मीठी एद के नाम से भी जाना जाता है और ये रमज़ान के प्रती इसका प्रतीक भी है तो सब को एदुल फितर की मुबारिक बात रोजेदारों को मिलेगा तुफ़ा